Hello friend, welcome to my channel Anuj health tips में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम बात करने वाली हूँ आप सभी से, आपकी बाल रूखा सूखा है या आपकी बाल जड़ से पक रहा है, उसको कैसे काला कर सकते हैं ये घरेलू अनुष्का के मदद से। दोस्तों, ये अनुष्का बिल्कुल नेचुरल है। तो सबसे पहले हम लेंगे लेमन यानी नींबू। दोस्तों, नींबू में साइट्रिक एसिड तत्व भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो कि हमारे सफ़ेद बाल को जड़ से काला करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। दोस्तों, हम लगभग आधा चम्मच की मात्रा में लेंगे नींबू को। तो अब हम लेंगे गड़ी के तेल यानी कोकोनट ऑयल। दोस्तों, सर्दियों में कोकोनट ऑयल यानी गड़ी के तेल जम जाता है। दोस्तों, जब आप अपने बालों में कोकोनट ऑयल लगाएंगे तो आपकी बाल शाइनिंग और सिल्किन दिखने लगेगा। दोस्तों, हम तीसरा चीज़ इसमें ऐड करने वाली हूँ, वो है विटामिन ई का कैप्सूल। हम एक लेकर विटामिन ई का कैप्सूल और ऐड कर चुकी हूँ। दोस्तों, अब हम तीसरा चीज़ इसमें ऐड करने वाली हूँ, वो है किडनी प्लस शैम्पू। दोस्तों, शैम्पू की मदद से आप अपने बालों को चमकदार, सुंदर और शाइनिंग बनाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। दोस्तों, हम लगभग आधा पाउच की मात्रा में लेंगे किडनी प्लस शैम्पू। दोस्तों, ये पंसारी के दुकान पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा ये किडनी प्लस शैम्पू। दोस्तों, अब हमको लेना है एलोवेरा। दोस्तों, आपके घर में नहीं है एलोवेरा तो आप पतंजलि के एलोवेरा यूज कर सकते हैं इस वीडियो में। दोस्तों, ऐसे कर कर और इस को जेल को हम ऐसे निकाल देंगे। दोस्तों, ये सारे सामग्रियों के हम आपस में अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। दोस्तों, आप चाहें तो अपने जो ब्रश करते हैं उससे भी आप लगा सकते हैं, या एलोवेरा के पत्तियां जो लिए थे ये वाला ऐसे आप तोड़ लीजिए और ऐसे आप ले लीजिए इस पे और है। दोस्तों, जब बाल के जड़ों में लगाएंगे तो आपके जो बाल पक रहा है उसको जड़ से काला करने में बहुत ज़्यादा ये मदद करता है। दोस्तों, ये अनुस्खा आजमाया हुआ है, हम खुद आजमा कर आप लोगों को शेयर कर रही हूँ। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब करना ना भूलें।